आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ naruto Shippuden सीरीज को। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि सभी लोग लेक के पास खड़े थे। तभी ककाशी कहते हैं कि चलो अब शुरू करते हैं। फिर वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। तो शिजुने कहती है कि अब हमें भी चलना चाहिए। वहीं जाते जाते लिली बाकी लोगों को देख रहा था। तो कीबा बोलता है कि क्या हुआ, तुम उदास दिख रहे हो ली। फिर ली कहता है कि मुझे जेलस फील हो रहा है कि वो लोग क्रिस्टल वाले से लड़ेंगे। तो कीबा कहता है कि हम चूनिन हैं, मुझे भी ऐसा ही लगता है, लेकिन कभी कभी हमें ऑर्डर को फॉलो करना पड़ता है। तो हम जहाँ जा रहे हैं वो लोग भी काफी खतरनाक है। तो ली कहता है क्या वो लोग भी खतरनाक है, उनके बारे में और बताओ मुझे। उधर naruto कहता है कि अच्छा हाँ, तुम दोनों अब तक नहीं मिले। वैसे ये है साई, ये पहले ऑनवो ब्लैक ऑप्स में था और ये हमेशा बुक ही पढ़ता रहता है, जो कि अजीब है, लेकिन ये ड्राइंग काफी अच्छा बनाता है। और साई ये है शीनो, आ, बस शीनो ही है ये। तो साई कहता है कि तुम शीनो आबुरामे हो, शिबी आबुरामे के बेटे हो और तुम लोगों के पास एक सीक्रेट जुत्सु है और तुम्हारा क्लैन इंसेक्ट्स को यूज करता है, क्या मैं सही हूँ? फिर naruto कहता है कि वाह, तुम्हें तो बहुत कुछ पता है शिनो के बारे में। तो शिनो कहता है कि ये तुमने काफी research किया है और क्या ये उम्मीद कर सकते हैं एक आनबू से। तो naruto कहता है कि अब तो हम लोग काफी अच्छी टीम बन सकते हैं। तो शिनो कहता है कि naruto मेरा फेवरेट फूड वाटरमेलन है, मुझे ज़्यादा स्मेल करने वाले फूड पसंद नहीं है, हम एक टीम में हैं, हमें एक दूसरे के बारे में पता होना चाहिए। तो naruto कहते हैं कि मुझे नहीं जानना कि तुम्हें कौन सा फूड पसंद है। तभी साई उसके पास आता है और उधर देखने को कहता है और हम देखते हैं कि शिनो से कुछ पर्पल टाइप का कुछ निकल रहा था और कहता है कि naruto मुझे लगा था कि तुम मेरे बारे में जानना चाहोगे, एक अनजान मेरे बारे में बहुत कुछ जानता है, वो भी मेरे कॉमरेड से ज्यादा। फिर naruto कहता है कि ठीक है अब तुम दोनों ही बात करो। फिर हम देखते हैं गुरेन और गोजो को लेक के किनारे। फिर गुरेन कहती है कि गोजो तुम काबुटो के बारे में क्या सोचते हो, वो आदमी मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं, खैर जाने दो, लीफ का काम खत्म हो जाएगा उसके बाद मैं उसे खत्म कर दूंगी। फिर गुरेन काबुटो का बात याद करके बहुत ही ज्यादा गुस्सा करने लगती है। फिर वो कहती है कि अब चलो यहाँ से। फिर गोजो कहता है कि तुम जहाँ भी जाओगी मैं तुम्हारे पीछे आऊंगा गुरेन। फिर हम देखते हैं कि पानी में एक मछली को, तभी वो लोग रिंजी के साथ बाहर आते हैं पानी से और वो स्मोक वाला आदमी कहता है कि हमारा प्लान क्या है रिंजी। उधर शिजुने कहती है कि ठीक है हम चार कोनों वाला सीलिंग बैरियर बनाएंगे, पहले हमें थ्री टेल को ढूंढना होगा, तो चलो मैं तुम्हें हैंड साइन करके दिखाती हूँ। फिर वो एक जुत्सु परफॉर्म करती है और बाकी लोग भी वही जुत्सु करने लगते हैं। फिर शिजुने कहती है कि अब सीलिंग जुत्सु पे आते हैं। फिर वो लोग उसे लेकर खड़े हो जाते हैं। तो शिजुने बताती है कि हम जैसे जैसे दूर जाएंगे तो कोशिश करना कि अपने चाकरा को बैलेंस करने का, और जब थ्री टेल इसके नीचे आएगा तो हमें सिग्नल मिल जाएगा। फिर साकुरा कहती है क्या होगा अगर एनिमी हम पर हमला कर देंगे तो हम चाकरा को बैलेंस कैसे करेंगे। तो शिजुने कहती उसकी चिंता मत करो, अपने कॉमरेड्स पे भरोसा रखो, वो लोग देख लेंगे। तभी हम देखते हैं कि इनो जमीन पर गिर जाती है। तो साकुरा कहती है कि इनो तुम ठीक तो हो। फिर इनो मन में कहती है कि एनिमी का अटैक को छोड़ो, मुझे खुद नहीं मालूम कि मैं इतना चाकरा कंट्रोल कैसे करूंगी। तभी साकुरा कहती है कि तुम ठीक कर रही हो इनो, ये हमारे लिए बहुत ही आसान है। फिर इनो को वो पास्ट याद आता है जब साकुरा उसे चाकरा कंट्रोल करना सिखा रही थी, वो भी एक मछली को ठीक कर रही थी। प्रेजेंट में इनो कहती है कि हाँ मैं ये बड़े आराम से कर सकती हूँ। फिर वो अपने काम पर लग जाती है। उधर हम देखते हैं यामाटो को, तो ली कहता है कि मुझे पता चल गया कि हम उन्हें कैसे हराएंगे। तो कीबा कहता है कि मैंने तुम्हें पहले ही बताया था वो लोग स्मोक यूज करते हैं और हमें कुछ भी नहीं दिख रहा था, इवन आकामारू का स्मेल भी चला गया था, तो बेहतर होगा कि हम उनसे दूर रहें। तो ली कहता है कि नहीं, हम ऐसा करेंगे तो उनको कभी नहीं हरा पाएंगे, तो मैं कुछ तरीका ढूंढ लूंगा। फिर यामाटो कहते हैं कि ठीक है ली, तुम्हारा स्ट्रेटजी क्या है? तो ली कहता है कि मेरा स्ट्रेटजी है, और सभी लोग पूरा ध्यान से सुन रहे थे। फिर ली कहता है कि मेरा स्ट्रेटजी है कि हम पूरी जान लगा कर लड़ेंगे। ये सुनकर सबका दिमाग खराब हो जाता है। फिर कीबा उसे बहुत ज्यादा सुनाता है। उधर ककाशी कहते हैं कि क्या तुम रेडी हो? naruto बोलता है कि हाँ बिल्कुल। फिर ककाशी शीनो से पूछते हैं, शीनो क्या तुम भी रेडी हो? शीनो कहता है कि मुझे थोड़ा और समय चाहिए होगा। फिर ककाशी कहते हैं कि साई हम वही फॉर्मेशन इस्तेमाल करेंगे जैसा यामाटो के टाइम किया था। वैसे मैं भूल गया था कि तुम भी वहीं से आए हो जहाँ से यामाटो आए थे। naruto कहते हैं वो कौन सा जगह है? तो ककाशी कहते हैं कि ऑनबू ब्लैक ऑप्स है, वहाँ पर अपने कॉमरेड्स को प्रोटेक्ट करने को उतना इम्पोर्टेंट नहीं दिया जाता है। अब समय बदल चुका है, अब तुम्हें अपने कॉमरेड्स को कोई भी हालत में प्रोटेक्ट करना होगा। तो साई कहता ही उसकी चिंता मत करो, इसलिए तो मैं यहाँ पर लुका हुआ हूँ, मैं अपने दोस्तों पर विश्वास करता हूँ। फिर naruto को जिराया का बात याद आता है और कहता है कि सही कहा, तुम्हारा वही घर होता है जहाँ पर तुम्हारे दोस्त होते हैं। और यूकी मारू को भी यही समझ नहीं आ रहा, उसे वो लोग बेवकूफ बना रहे थे। तभी ककाशी कहते हैं कि वो लोग यहाँ पर आ चुके हैं और वहाँ पर आता है गोजो और एक बड़ा सा धमाका होता है। फिर naruto कहता है कि उसे सीनो से दूर रखना होगा। फिर ककाशी उस पर अटैक कर देते हैं लेकिन वो बच जाता है। फिर ककाशी देखते हैं कि वहाँ पर उसके साथ कोई था और धुआं खत्म होते ही हम देखते हैं कि वहाँ पर गुरेम थी। फिर उसे देखकर naruto कहता है कि तुम, तुमने यूकी मारू को अपने जाल में फंसा लिया और उसे कहा कि तुम उसके दोस्त हो। ये सुनते ही गुरेन बौखला जाती है और naruto पर अटैक कर देती है अपने क्रिस्टल स्टाइल जुत्सु से। आवाज सुनकर यामाटो कहते हैं कि खेल शुरू हो गया है। तभी कीबा कहता है कि कैप्टन यामाटो ये वही स्मोक वाला है। फिर यामाटो उस मास्क वाले को पकड़ लेते हैं अपने वुड स्टाइल का इस्तेमाल करके। तो ली चला जाता है अटैक करने के लिए। यामाटो उसे मना भी करते हैं। फिर ली उसे एक लात मारता है लेकिन कोई फायदा नहीं होता, वो तो बस एक क्लोन रहता है। फिर ली देखता है कि वो सभी लोग बाहर आते हैं और वो मास्क वाला यूज करता है स्मोक का, जिसकी वजह से वहाँ पर पूरा धुआं धुआं हो जाता है। उधर टिनटिन कहती है कि मैं जा रही हूँ उसके बचाने के लिए। फिर यामाटो बोलते हैं कि नहीं, तुम गलती से उसको भी मार दोगी। वहीं ली कहता है कि तो कीबा इसी के बारे में बात कर रहा था, वो सही था, मुझे अब कुछ भी नहीं दिख रहा। फिर वो अपने आंख को बंद करके खड़ा हो जाता है। वहीं वो आदमी कहता है कि बस एक बार कहो, मैं उसे खत्म कर देता हूँ। तो रिंची बोलता है मुझे एक और काम याद आ गया। तभी ली कहता है कि स्मोक काफी ज्यादा है, क्या बाकी लोग भी इसमें फंस गए, अब मुझे क्या करना चाहिए। तभी पीछे से माइट गए जाते हैं और कहते हैं कि ली, एक सच्चा शिनोबी कभी हार नहीं मानता। अगर तुम अपने ट्रेनिंग के दिन याद करो तो तुम इससे भी बुरे हालात से गुजरे हो। तुम अपने सेंस का इस्तेमाल करके उनको देखने की कोशिश करो। फिर ली वही करता है, अपने बाकी सेंसेस का इस्तेमाल करता है और कहता है कि हाँ मैंने उसे ढूंढ लिया। फिर वो जाकर एक को बुरी तरह मारता है। बाकी लोग तो शौक में थे कि यहाँ चल क्या रहा है। फिर ली उसे ऊपर ले जाकर बहुत लात मारता है, फिर उसे पानी में फेंक देता है। तो ये देखकर टिनटिन कहती है कि इसका मतलब स्मोक में सिर्फ और सिर्फ एनिमी बचे हुए हैं। और फिर वो अपने स्क्रोल का इस्तेमाल करके अटैक करती है, जिसके वजह से वो लोग पागल हो जाते हैं और कहते हैं कि यहाँ चल क्या रहा है। तभी उनके पास टिनटिन कुनाई फेंकती है और एक बहुत ही बड़ा धमाका होता है। ये देखकर कीबा कहता है कि ये लोग आखिर कर क्या रहे हैं, अब हमें भी कुछ करना होगा अकामारू। फिर वो और अकामारू जाते हैं वो लोग के पास अटैक करने के लिए और अकामारू सबको मार्क कर देता है। देख ही सकते हो कि कैसे वो मार्क कर रहा है। तभी वो मास्क वाला आदमी फिर से पूरा स्मोक फैला देता है, लेकिन कीबा कहता है कि भागने का कोई फायदा नहीं होने वाला, तुम लोगों को अकामारू ने मार्क कर लिया है। फिर कीबा उनको मार के दूर फेंक देता है और फिर धीरे धीरे स्मोक गायब होने लगता है। उधर यामाटो कहते हैं कि ये तो सिर्फ ध्यान भटकाने के लिए था, ककाशी ने सही कहा था। उधर हम देखते हैं कि साई अटैक करता है, लेकिन वहां पर गोजो आता है और उसको रोक लेता है। फिर गुरेन आगे बढ़ रही थी तो नारुतो मल्टी शैडो क्लोन का इस्तेमाल करके उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन गुरेन सबको मार देती है और जाती है फिर ककाशी के पास, लेकिन ककाशी अपना चिदोरी इस्तेमाल करते हैं। फिर गुरेन उसे छोड़कर दूर खड़ी हो जाती है। नारुतो युकिमारू के बारे में पूछता है, लेकिन गुरेन फिर से अटैक कर देती है। तभी हम देखते हैं कि शिनो वहां पर उठता है और कहता है कि अब चलो शुरू करते हैं, और ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।
आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। नेक्स्ट एपिसोड के लिए comment करना मत भूलना।